भारत माता की भारत माता की केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सभी साथी गण देश के कोने कोने से यहाँ इस भव्य भवन में पधारे मेरे प्यारे भाई भेन देश के सत्तर से जादा सहरों से जुड़े मेरे सभी साथी अन्य महानुभाव और मेरे परिवार जनो आज भगवान विश्वकर्मा की जैनती है ये दिन हमारे पारंपारी कारीगरों और शिल्प कारों को समर्पित है मैं समस्त देशवासियों को विश्वकर्मा जैनती की अनेख अनेख शुपकामनाय देता हूँ मुझे खुशी है कि आज दिन मुझे देश भर के लाखों विश्वकर्मा साथियों से जुड़ने का आउसर मिला है अब से कुछ देर पहले मेरी अनेकों विश्वकर्मा भाई बेनों से बात भी हुई है और मुझे आहाने में विलम भी इसलिए हुआ कि मैं उनसे जरा बातों करने में लग गया और नीचे जो एक्जिविशन बना है वो भी इतना शांदार है निकलने का मन नहीं करता था और मेरा से आप सबसे भी आगर हैं कि आप जरूर उसको देखें और मुझे बताया गया कि अभी दो तिन दिन और चलने वाला है तो खास करके दिल्ली वाश्यों से मैं जरूर कहूंगा कि वो जरूर देखें साथियों भगवान विश्वकर्मा के आसिरवात से आज प्रधान मंत्री विश्वकर्मा योजना का आरभ हो रहा है हाथ के हुनर से औजारों से परंपरागत रुप से काम करने वाले लाखों परिवारों के लिए पी-एम विश्वकर्मा योजना उम्मीद की एक नई कीरण बनकर आ रही है मेरे परिवार जनो इस योजना के साथ ही आज देश को इंटर्रेस्टनल एग्जिबेशन सेंटर यशो भुमी यशो भुमी भी मिला है जिस प्रकार का काम यहां हुआ है उसमें मेरे स्रमीक भाईयों और बहनों का मेरे विश्वकर्मा भाईयों बहनों का तप नजर आता है तपस्या नजर आती है मैं आज यशो भुमी को बेश के हर स्रमीक को समर्पित करता हूँ हर विश्वकर्मा साथी को समर्पित करता हूँ बड़ी संख्या में हमारे विश्वकर्मा साथी भी यशो भुमी के लाभारती होने वाले हैं आज इस कारकम में जो हजारों विश्वकर्मा साथ ही हमारे साथ विडियों के माद्गम से जुड़े हैं उन्हें में विशेश तोर पर ये बताना चाहता हूँ गाउं गाउं में आप जो सामान बनाते हैं जो शिल्प जिस आर्ट का स्रेजन करते हैं उसको दुनिया तक पहुंचाएने का ये बहुत बड़ा वाइबरन्ट सेंटर ससक्त माध्यम बनने वाला है ये आपकी कला आपके कौशल आपकी आर्ट को दुनिया के सामने सोकेस करेगा ये भारत के लोकल प्रोड़क को ग्लोबल बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाएगा मेरे परिवार जनो हमारे हाँ स्वास्त्रों में कहा गया है यो विश्वम जगतम करोथ से से सव विश्वकर्मा अर्थात जो समस्त संसार की रचना या उससे जुड़े निर्मान कारिय को करता है में उसे विश्वकर्मा कहते हैं हजारों वर्सों से जो सांथी भारत की सम्रदी के मूल में रहे हैं वो हमारे विश्वकर्मा ही है जैसे हमारे सरीर में रीड की हड़ी की भूमिका होती है वैसे ही समाज जिवन में इन विश्वकर्मा साथियों की बहुत महत्वपुर्ण भूमिका होती है हमारे विश्वकर्मा साथ ही उस काम उस हुनर से जुड़े हैं जिनके बिना रोज मरा की जिन्दगी की कलपना भी मुश्किल है आप देखिए हमारी क्रशी व्यवस्था में लोहार के बेना कुछ क्या संभव है नहीं है गाव देहात में जूते बनाने वाले हो बाल काटने वाले हो कपड़े सिलने वाले दरजी हो इनकी एहमियत कभी खत्म नहीं हो सकती फ्रीज के दौर में भी लोग आज मटके और सुराई का पानी पिना पसंद करते हैं कि दुनिया कितनी भी आगे बढ़ जाएं टेक्नोलोजी कहीं भी पहुँच जाएं लेकिन इनकी भूमी का इनका महत्वा हमेशा रहेगा और इसलिए आज समय की मांग है कि इन विश्वकर्मा साथियों को पहँचाना जाए उन्हें हर तरह से सपोर्ट किया जाए साथियों हमारी सरकार अपने विश्वकर्मा भाई बहनों को और उनका सम्मान बढ़ाने का उनका सामर्त बढ़ाने और उनकी सम्रुद्धी बढ़ाने के लिए आज सरकार एक सहयोगी बन करके आपके पास आई है अभी सोजना में 18 अलग अलग तरह का काम करने वाले विश्वकर्मा साथियों पर फोकस किया गया और शायदी कोई गाउँ ऐसा होगा कि जहां इस 18 प्रकार के काम करने वाले लोग नहों इन में लकडी का काम करने वाले कारपेंटर, लकडी के खिलोने बनाने वाले कारिकार, लोहे का काम करने वाले लोहार, सोने के आभुषन बनाने वाले सुनार, मिट्टी का काम करने वाले कुमार, मुर्तिया बनाने वाले मुर्तिकार, जूते बनाने वाले भाई, राजमिस्त का काम करने वाले लोग हैर कटिंग करने वाले लोग कपड़े धुलने वाले लोग कपड़े सिलने वाले लो माला बनाने वाले फिशिंग नेट बनाने वाले नाव बनाने वाले असे अलग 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 के तरह तरह के काम करने वाले साथियों को शामिल किया गया ह पीएम विश्व कर्मा योजना पर सरकार अभी तेरा हजार करोण रुपिये खर्च करने वाली है मेरे परिबार जनो कुछ साल पहले करीब 35 साल हो गए होंगे मैं एक बार यूरोप में ब्रसल्ज गया था तो महां कुछ समय था तो मुझे वहां के जो मेरे होस से वह एक ज्वैलरी का एक्जिविशन था वो देखने के लिए ले गए तो मैं जिग्या सा से जड़ा पूछ रहा था उनको कि भे हां यहां यहां यह चिजों का मार्केट कैसा होता है क्या होता है तो मेरे लिए बड़ा सर्प्राइस था उन्होंने कहाँ सावज यहां जो मशिन से बनी हुई ज्वैलरी हैं उसकी डिमांड कम से कम होती हैं जो हाथ से बनी हुई ज्वैलरी हैं लोग महेंगई से महेंगे पैसे दे करके भी उसको खरीदना पसंद करते हैं कि आप सभी हाथ से अपने हुनर से जो बारी काम करते हैं दुनिया में उसकी डिमांड बढ़ रही है आज कल हम देखते हैं कि बड़ी बड़ी कंपनियां भी अपने प्रोड़क्ट बनाने के लिए अपना काम दूसरी छोटी छोटी कंपनियों को देती हैं यह पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा इंडस्री है आउट्सोर्सिंग का काम भी हमारे इनी विश्वकर्मा साथ्यों के पास आए आप बड़ी सप्लाई चेन का हिस्सा भने हम इसके लिए आपको तैयार करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं हम दुनिया की बड़ी बड़ी कमपनिया आपके दरवाजे पर आकर के खड़ी रहें आपके दरवाजे पर दस्तक दें बोख्षमता आपके अंदर लाना चाहते हैं इसलिए यह योजना विश्वकर्मा साथ्यों को आदूनिक यूग में ले जाने का प्रयास है उनका सामर्थ बढ़ने का प्रयास है साथ्यों बदलते हुए इस समय में हमारे विश्वकर्मा भाई बहनों के लिए ट्रेनिंग टेकनलोजी और टूल्स बहुत ही आवश्वकर्मा योजना के जरिये आप सब साथ्यों को सरकार के द्वारा ट्रेनिंग देने पर बहुत जोड दिया गया है ट्रेनिंग के दौरान भी क्योंकि आप रोज मरा की मेहनत करके कमाने खाने वाले लोग है इसलिए ट्रेनिंग दर्मियान भी आपको हर रोज 500 रुपिया भत्ता सरकार की तरप से दिया जाएगा आपको आदुनिक टूल किट के लिए पंदरा हजार रुपिय का टूल किट वाउचर भी मिलेगा आप जो सामान बनाएंगे उसकी ब्रांडिंग और पैकेंजिंग से लेकर मार्केटिंग में भी सरकार हर तरह से मदद करेगी और बडले में सरकार आपसे चाहती हैं कि आप टूल किट उसी दुकान से खरीदे जो जी एस्टी रेजिस्टर है काला बजारी नहीं चलेगी और दूसरा मेरा आग रहे हैं यह टूल्स मेड इन इंडिया ही होने चाहिए मेरे परिवार जनों अगर आप अपना कारोबार बढ़ाना चाहते हैं तो शुरूवाती पुंजी की दिकप ना आए इसका भी ध्यान सरकार ने रखा है इस योजना के तहट विश्व कर्मा साथियों को बिना गैरंटी मांगे जब सब बैंक आपसे गैरंटी ने मांगती है तो आपकी गैरंटी मोदी देता है कि बिना गैरंटी मांगे तीन लाख रुपिये तक का कर्ज मिलेगा आपको रण मिलेगा और ये भी सुनिश्चित किया गया है कि इस रण का ब्याज बहुत ही कम रहे सरकार ने प्रावधान ये किया है कि पहली बार में अगर आपने की ट्रेनिंग हो गई आपने नए टूल ले लिए तो पहली बार आपको एक लाख रुपिये तक का रण मिलेगा और जब आप ये चुका देंगे ताकि पता चलेगा कि काम हो रहा है तो फिर आपको दो लाख रुपिया का रण और उपलब्द होगा मेरे परिवार जनों आज देश में वो सरकार है जो वन्चीतों को वरियता देती है ये हमारी सरकार ही है जो वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क योजना के जरिये हर जिले के विशेश उत्पादों को बढ़ावा दे रही है हमारी सरकार ने ही पहली बार रेडी पट्री ठेले वालों को पी एम स्वन इधी के तहट मदद कियें बैंक के दरबाजे उनके लिए खोल दिये है यह हमारी सरकार है जिसने आजादी के बाद पहली बार बंजारा और गुमंत जनजातियों की परवा की है यह हमारी ही सरकार है जिसने आजादी के बाद पहली बार दिव्यांग जनों के लिए हरस्तार हरस्तान पर विशेश सुविधाएं विक्सित की है जिसे कोई नहीं पुस्ता, उसके लिए गरीब का ये बेटा मोदी उसका सेवक बनकर आया है सबको सम्मान का जीवन देना सभी तक सुवीदा पहुचाना ये मोदी की गारंटी है मेरे परिवार जनो जब टेक्नलोजी और ट्रेडिशन मिलते हैं तो क्या कमाल होता है ये पूरी दुनिया ने जी ट्वेंटी क्राप्ट बाजार में भी देखा है जी ट्वेंटी में हिस्सा लेने के लिए जो विदेसी महमान आये थे उनको भी गिप में हमने विश्व कर्मा साथियों के बनाये सामान ही बेंट में दिए लोकल के लिए वोकल का ये समर्पन हम सभी का पूरे देश का दाइत्व है क्यों इसमें ठंडे पड़ गए ना ना मैं करूं तो ख्लो ताली बजाते हो आपको करने की बाद आए तो उग्जाते हो आप मुझे बताइए हमारे देश में जो चीजें हमारे कारिगर बनाते हैं हमारे लोग बनाते वो दुनिया के बाजार में पहुंचनी चाहिए नहीं पहुंचनी चाहिए दुनिया के बाजार में पिकनी चाहिए नहीं पिकनी चाहिए तो यह काम पहले लोकल के लिए वोकल बनना पड़ेगा और फिर लोकल को ग्लोबल करना होगा साथियों अब गणेश चतुर्थी धन्तेर दिपावली सहीथ अनेक तोहार आने वाले हैं मैं सभी देश वासियों से लोकल खरिदे का आगर करूंगा और जब मैं लोकल खरिदे की बात करता हूँ तो कुछ लोगों को इतना ही लगता है कि दिवाली के दिये ले ले बाद और कुछ ने हर छोटी मोटी चीज कोई भी बड़ा सामान खर दें जिसमें हमारे विश्व कर्मा साथियों की चाप हो भारत की मिट्टी और पसेज़े की महेक हो मेरे वाद परिवार जनो आज का विश्वित होता हुआ भारत हर छेत्र में अपनी नई पहचान बना रहा है कुछ दिन पहले हमने देखा हैं कि कैसे भारत मंडबब को लेकर दुनिया भर में चर्चा हुई है ये इंटरनेशनल एग्जिबिशन सेंटर यशो भूमी इसी परमपरा को और भव्यता से आगे बढ़ाता है और यशो भूमी का सीधा जिदा थन्देश है इस भूमी पर जो भी होगा यश ही यश प्राप्त होने वाला है यह भविश्य के भारत को सोकेस करने का एक शांदार सेंटर बढ़ेगा साथियों भारत के बड़े आर्थिक सामर्थ बड़ी व्यापारिक शक्ति को सोकेस करने के लिए भारत की राजदानी में जैसा सेंटर होना चाहिए यह वो सेंटर है इसमें मल्टी मोडल कनेक्टिविटी और पी एम गति शक्ति के दर्शन एक साथ होते हैं अब देखिए यह एरपोर्ट के पास में है इसको एरपोर्ट से कनेक करने के लिए मेट्रो की सुविधा दी गई है आज यहां मेट्रो स्टेशन का भी उद्गाटन हुआ है इस मेट्रो स्टेशन सीधा इस कॉम्प्लेश से जुड़ा हुआ है इस मेट्रो सुविधा के चलते दिल्ली के अलग हिस्सों से लोग का समय बहुत आसानी से कम समय में यह यहां पहुच पाएंगे यहां जो लोग आएंगे उनके लिए ठहरने का मनोरंजन का शॉपिंग का टुरियम का पूरा इंतजाम यही इस पूरे इको सिस्टिम में बनाया हुआ है पूरी वबस्ता में बना हुआ है मेरे परिवार जोनों बदलते हुए समय के साथ विकास के रोजगार के नए नए सेक्टर्स भी बनते हैं आज से 50-60 साल पहले कोई इतनी बड़ी IT इंडस्ट्री के बारे में सोज भी नहीं सकता था आज से 30-35 साल पहले सोचल मीडिया भी एक कलपना भरी था अब दुनिया में एक और बड़ा सेक्टर बन रहा है जिसमें भारत के लिए असीम संभावना है यह सेक्टर है कांफरेंस टुरीजम का पूरी दुनिया में कांफरेंस टुरीजम इंडस्टी पचीस लाग करोड से भी ज्यादा है हर साल दुनिया में 32,000 से भी जादा बड़ी एक्जिमिशन लगती है एक्ष्पो होते हैं आप कल्पना कर सकते हैं जिस देश की आबादी 25 करोड होगी लोग वहां भी कर देते हैं यहां तो 140 करोड के आबादी है जो आएगा वो माला माल हो जाएगा बहुत बड़ा मार्केट है कांफरेंस टुरिजम के लिए आने वाले लोग एक सामान ने टुरिस्ट की अपेक्षा कई गुना जादा पैसा खर्च करते हैं इतनी बड़ी इंड़स्ट्री में भारत की हिस्सेदारी सिर्फ एक परसेंट है सिर्फ एक परसेंट भारत की ही अनेकों बड़ी कबडियां हर साल अपने इवेंट्स बहार करना के लिए मजबूर हो जाती है आप कलपना कर सकते हैं कि देश और दुनिया का इतना बड़ा मार्केट हमारे सामने हैं अब आज का नया भारत खुद को कांफरेंस टूरिजम के लिए भी तैयार कर रहा है और साथियों आप सब जानते हैं एडवेंचर टूरिजम एडवेंचर टूरिजम वही होगा जहां एडवेंचर के साधन संसाधन हो मेडिकल टूरिजम वही होगा जहां आधुनिक चिकित्सा सुविधाय हो स्पिरिचल टूरिजम वही होगा जहां एतियासिक धार्मिक स्पिरिचल अक्टिविटी हो हिर्वेंचर हेस्ट्र टूरिजम वही होगा जहां हिस्ट्री और हैरेटीज का बहुल्य हो इसी तरह कान्फरंस टूरिजम वही होगा जहां इमेंट्स के लिए मिटिंस के लिए एक्जिबीशन के लिए जरूरी साधन संसाधन हो इसलिए भारत मन्डपम और यशो भूमी ये ऐसे सेंटर है वो बिल्ली को कान्फरेंस टुरिजम का सबसे बड़ा हब बनाने जा रहे हैं अकेले यशो भूमी सेंटर से ही लाखों युवाओं को रोजगार मिलने की संभावना है यशो भूमी भविश्य में एक ऐसा स्थान बनेगा जहां दुनिया भर के देशों से लोग इंटरनेशनल कान्फरेंस, मीटिंग्स, एक्जिबिशन इन सब के लिए क्यों लगने वाली है आज मैं दुनिया भर के देशों में एक्जिबिशन और इवेंट्स इंडस्टी से जुड़े लोगों को हिंदुस्तान में, दिल्ली में, यशो भूमी में विश्य इस्तुप से आमंत्रित करता हूँ, मैं देश की पूरा पस्तीम उत्तर रखेन, हार छेत्र की फिल्म इंडस्ट्री, टीवी इंडस्ट्री को आमंत्रित करूँगा, आप अपने अवार्ड्स हमारव, फिल्म फस्तिवल, यहां आयोजीत करिए, फिल्मे के पहले शों यहां आयोजीत क करिए, मैं इंटरनेशनल इवेंट्स, कमपनीज, एक्जिमिशन सेक्टर से जुड़े लोगों को भी भारत मंदपाम और यशो भूमी से जुड़ने को आमंत्रित करता हूँ, मेरा परिवार जनो, मुझे विश्वात है, भारत मंदपाम हो या यशो भूमी, यह भारत के आ देंगे, भारत मंदपाम और ये यशो भूमी, दोनों में ही भारतिय संस्कृति और अत्या दुनित सुविधाओं इन दोनों का संगम है, आज ये दोनों भंवे प्रतिश्टान, नए भारत की यश्गाथा, देश और दुनिया के सामने गा रहे हैं, इन में नए भारत की आकांच्छाओं का प्रतिमिम्ब भी है, जो अपने लिए सबसे बहतरीन सुविधाएं चाहता है, साथियों मेरे शब्द लिख्ये रखिये, भारत अब रुकने वाला नहीं है, हमें चलते रहना है, नए लक्ष बनाते रहना है, और उन्स नए लक्षों को पाकर के ही चैन से बैठना है, और ये हम सभी के परिशम और परिशम की प्राकास्टां देश को 2047 में दुनिया के सामने डंकी की चोड़ पर विक्सित भारत के रूप में खड़ा कर देंगे, ये संकल्प ले करके चलता है, ये समय हम सभी के लिए जूट जाने का समय है, हमारे विश्व कर्मा साथी मेकिन इंडिया की शान है, और इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर की इस सान को दुनिया के सामने सोकेश करने का माध्यम बनेगा, एक बार फिर सभी विश्व कर्मा साथियों को, ये बहुत बड़ी आशावादी योजना के लिए मैं बहुत-बहुत बदाई देता हूं, ये नया सेंटर यश्व भुवी भारत के यश्व का प्रतीक बने, दिल्ली की शान को और बढ़ाएं, इसी मंगल कामना के साथ आप सभी को बहुत-बहुत सुब कामना हैं, बहुत-बहुत धन्यवाद, अबश्कार.